21 एप्रिल इसले चोपिश कंटा में केउंजार मुहिर्भांज धेनकेनाल बालाशोर कंदामन राइगारा गजबोती एशब दिस्टिक्स में एक दोजागा करके धंडास्टाम लाइटेनिंग का साथ बारिश हुआ है हाइस्ट बारिश हुआ मुहिर्भांज धिस्टिक्स का गपागंज नगर में 31.1 mm घाटकाव क्योंजर धिस्टिक्स में 25.6 mm मैक्सम तेंपरेचार हाइस्ट वाह पिस्ले चोपिश कंटा में सौनपूर में 44.5 डिगे सर्श्यास अब 42 और अब 8 प्रेश में था बुलांगीर 44.0 धर्शिकुदर सुंदर्गार बोध तीटलगार 43 इच ओंगोल 42.1 संभलपूर 42.4 इंटो रिश का दिस्टिक्स में मोस्ट अब दा प्रेश में तेंपरेचार साहविक से 2-3 डिग्री जादा था पोस्टल रिश का दिस्टिक्स में तेंपरेचार मोस्ट अब दा प्रेशस में शाहविक कास पसी है गोवनेश्टर सीटी में तेंपरेचार था 37.1 डिग्री सेल्सियास अबी आगला पांस दिन का जो फोरकास्ट अमरा है नेक्स 24 आउर्स में थांडस्टाम लाइटिनिंग अक्टिविटी का साथ कस्टी वूइन भी हो सकता है 40-50 केंपेज दर जा सकता है एक दो जागा में इसमें कुछ-कुछ थानपर, बारिश, उंगुल, धेनकनाल, क्योंजा, मेर्भांच, पलाशोर, भद्रव, जाजपूर, किंद्रपरा, देवगार, मलकानगिरी, कुरापूर, राइगरा, नभरंगपूर, कजबुती, जाब डिस्टिस का उंदर में हो सकता है, थान्दास्टाम लाइटिनिंग वर्निंग भी है, बाकी डिस्टिस में भी एक दो जागा करके थान्दास्टाम लाइटिनिंग अक्टिविटी का साथ बारिश होने का चांसिस है, फिर कल भी आमारा थान्दास्टाम लाइटिनिं बलाशोर, कलाहंडी, नौएग और नौअपर, इस आप डिस्टिक्स में एक दो जगा करके थान्डास्टम को साथ बारिश हो सकता है, 24-25 में थान्डास्टम अक्टिविटी रिडूस होने का चांसे सह, इसमें केबल एक दो जगा में थान्डास्टम अक्टिविटी का साथ बाज़े से, फिर दो दिन का बाद, मेंस मेंली 24 से अवर्पी ग्याजवाली 3-4 दीर से तक राइज करने का चांसे सह, भोवनस्टार सीटी में नेक्सम टेंपरेचर आज 36 का असपास रहेगा, अब पाटली क्लावड स्काय रहेगा, थंडारी अक्टिविटी भी होने का प